आज हमारे स्टूडियो में जो मेहमान हैं उनका नाम है Ram Mehar Malik जी। मलिक जी, आपका हमारे शो में स्वागत है।
धन्यवाद कोमल।
सर, आज हम देख रहे हैं कि राजनीतिक जो पॉल्यूटेड हो चुकी है, ठीक है, जिसे प्रदूषित राजनीति का नाम दिया जा रहा है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
कोमल, मैं आपको ईमानदारी से बताना चाहूँगा कि आज लोगों का ध्यान ज़्यादातर अभी आप कुछ दिनों से देख रहे हैं, दिल्ली में एक और इवन लगाया है और कई चीज़ें और बहानेबाजी बढ़ रही है, वो यानी कि जो प्रदूषण बता रहे हैं, ये हवा में प्रदूषण जो फैल रहा है उसके इलाज के लिए लोगों को चिंता हो रही है, जबकि ये कोई चिंता का विषय नहीं है, ये सिर्फ इनके मैनेजमेंट का विषय है। प्रदूषण के लिए हमें चिंता होनी नहीं चाहिए। क्यों नहीं होनी चाहिए? प्रदूषण हो क्यों रहा है? क्योंकि इस पर सरकारों का बिल्कुल ध्यान ही नहीं है कि हम हवा को किस तरीके से साफ़ रखें। लेकिन इससे भी ज़्यादा चिंता हमारी है प्रदूषित होती या दूषित होती राजनीति है। सब बीमारियों की जड़ वही है। हमें राजनीति को तुरंत इससे प्रदूषण से बचाना होगा, यानी इसको स्वच्छ करना होगा, शुद्ध करना होगा। आज हमारी पिछले बहत्तर साल से जब से देश आज़ाद हुआ है, हालांकि मैं इसको आज़ाद हुआ नहीं मानता हूँ, लेकिन चलो कागज़ों में तो हुआ है आज़ाद भारत, बहत्तर साल हो गए, लेकिन आज़ादी नाम की चीज़ आज भी हमें ज़मीन पर कहीं भी नज़र नहीं आ रही है। आप किसी से पूछ के देखिए, गरीब से पूछ के देखिए, क्या वो अपने आप को आज़ाद समझता है? किसान से पूछ के देखिए, मजदूर से पूछ के देखिए, मुझे नहीं लगता वो ये कहेगा कि मैं आज़ाद हूँ। क्योंकि आज़ादी का उसने, अगर आज़ादी का इस देश में किसी ने स्वाद चखा है, या तो भ्रष्ट राजनीति या बड़े बड़े उद्योग घराने जिनकी आपस की तालमेल चलती है और इन्हीं के एक दूसरे के लिए ये सेवा करते हैं, वो उनकी सेवा करेगा, वो उनकी सेवा करेगा। ये राजनीति इतनी दूषित हो चुकी है कोमल, इसको तुरंत हमें स्वच्छ करने की ज़रूरत है। और यही कारण है कि फौजी जनता पार्टी का जन्म हुआ है। सैनिकों के नेतृत्व में फौजी जनता पार्टी का इसलिए गठन किया गया है कि संवैधानिक अधिकार जो आज गरीब को, मजदूर को, किसान को, किसी को भी नहीं दिए जा रहे हैं, उनके अधिकारों की हम रक्षा करेंगे, उनके हक जो संविधान में लिखे हैं वो उनको मिलेंगे। हम इस राजनीति को स्वच्छ करेंगे। राजनीति को स्वच्छ करना यानी अभी जैसे कुछ दिन पहले आपने दे, देखा होगा, हमारे माननीय प्रधानमंत्री महोदय पिछले पाँच साल बहुत बड़ा डमरू बजा के गए हैं यहाँ पर स्वच्छ भारत का। पता नहीं क्या समझ, मुझे नहीं समझ में आ रहा। यहाँ तो जो स्कीम लाई जा रही है कोमल, वो वोट बैंक के नज़रिए से लाई जा रही हैं कि वोट बैंक कैसे आएगा, इनके इनके ज़्यादा से ज़्यादा वोट कैसे मिलेंगे। किसी को भारत को स्वच्छ करने की चिंता नहीं है। मैं कहता हूँ भारत को अगर आपने स्वच्छ करना है सचमुच, तो आप राजनीति में झाड़ू लगाइए। राजनीति में झाड़ू लगेगा, वो दूषित राजनीति साफ हो जाएगी, शुद्ध हो जाएगी, बाकी सारा देश तो अपने आप साफ हो जाएगा। और यही हम करने के लिए आए हैं। और इसका अभी मैं आपको तरीका बता देता हूँ कोमल, आप कहेंगे कि कैसे करेंगे। आज यानी कि जो चुनाव आते हैं, चुनाव जैसे ही घोषणा हो जाती है तो तुरंत एक जो सबसे पहले काम किया जाता है वो है उम्मीदवार की चयन प्रक्रिया, पहले उसका चयन प्रक्रिया चलेगी, और वो जो चयन प्रक्रिया है, वो जो दौर है उस वक्त का, वो भ्रष्टाचार की जननी है। सबसे गंदा दौर वही है, क्योंकि यहाँ उम्मीदवार कोई उसकी शराफत से, ईमानदारी से या उसके चरित्र को देखकर नहीं छाटा जाता। उम्मीदवार छाटा जाता है कि जो गुंडागर्दी, बदमाशी करके और पार्टियों को ला ला के, राजनीति वालों को पैसे ला करके उनको कमा के दे। जनता से कोई किसी का लेना देना नहीं है। लेकिन हम जो उम्मीदवार का चयन करा रहे हैं वो जनता से करा रहे हैं, क्योंकि आखिर उस उम्मीदवार ने सेवा तो जनता की करनी है, तो जनता को पता है कि उनके लिए कौन आदमी ठीक है, कौन उनकी सच्चे दिल से सेवा करेगा। तो हम सबसे पहले हम ये काम कर रहे हैं कि अब जितने भी हम उम्मीदवार उतारेंगे वो हम उस हलके के, कोई विधानसभा क्षेत्र या संसदीय क्षेत्र के उम्मीदवारों से हम पता करेंगे, भाई आपके लिए, आपके हितों की रक्षा करने के लिए कौन आदमी सही है, जिसको आप ईमानदार समझते हैं, डेडिकेटेड मानते हैं, जिसका चरित्र ऊंचा है, उनसे हम नाम लेकर के उनको हम उतारेंगे राजनीति में, और उनसे कोई एक पैसा भी नहीं लिया जाएगा। फ्री में हम उनको टिकट देंगे, क्योंकि जब टिकट बिकने बंद होंगे तभी राजनीति शुद्ध होगी, तभी साफ होगी। ये जो दूषित राजनीति जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये दूषित राजनीति इसीलिए है क्योंकि भ्रष्टाचार से लिप्त है ये। और ये भ्रष्टाचार तभी ख़त्म होगा जब, यानी हमारे संविधान में लिखा है कि जनप्रतिनिधि चुनकर अंदर भेजे जाएंगे पार्लियामेंट में या असेंबली में, जनप्रतिनिधि। लेकिन आज कौन जा रहे हैं? आज आप नज़र उठा करके देख लीजिए, आपको जनप्रतिनिधि वहाँ एक भी नज़र नहीं आएगा। कोई इक्का दुक्का, कोई इंडिपेंडेंट अगर आज़ाद उम्मीदवार आ गया तो नहीं, तो वहाँ सारे पार्टी प्रतिनिधि जा रहे हैं। पार्टी प्रतिनिधि जाने का मतलब यही है कि पार्टियां उनको स्पॉन्सर करती हैं, खूब पैसा लेती हैं उनसे, टिकटों को बेचते हैं, और वो टिकट खरीदने के बाद जनता को भी रिश्वत दे के उल्टे सीधे काम करके और वो किसी तरीके से जीत हासिल करता है। अब आप बताइए, जो आदमी इतना खर्चा करके इतना पैसा लगा के गया है तो क्या वो जनता के लिए काम करेगा? वो तो अपना पैसा कमाएगा, अपना कमाएगा, फिर पाँच साल बाद दोबारा उसको टिकट चाहिए, उसके लिए पाँच साल के लिए अभी से कमा के रखेगा, फिर वो जिस अध्यक्ष ने उसको टिकट दी उसकी सेवा के लिए भी कुछ कमाएगा, तो वो इसी इसी में पाँच साल निकाल देगा और वो जनता के लिए कुछ नहीं करेगा। इसलिए अगर हमें जनता का सचमुच ध्यान है, संविधान के मुताबिक उनके हक उनको देने हैं। आप बताइए, बहत्तर साल हो गए कोमल, आज गरीब जहाँ था वहाँ भी नहीं है, उससे और नीचे जा रहा है। किसान आप देखिए इतनी हत्याएं कर रहे हैं, आत्महत्याएं कर रहे हैं किसान, और हर सरकार बोलती है हम किसानों की आय दोगुनी करेंगे, कोई बोलता है हम तीन गुनी करेंगे, उनकी जो आय है वो भी नहीं रहती है, वो भी आधी हो जाती है। तो ये किसके लिए काम कर रहे हैं? ये झूठे वायदे करके आते हैं। कोई ना किसान की किसी को चिंता है, ना मजदूर की चिंता है, ना गरीब की चिंता है। बहु बहुजन समाज देखिए, बहुजन समाज तड़फ रहा है, कोई उनका अधिकार देने के लिए किसी को भी चिंता नहीं है। तो मैं आपको विश्वास दिला सकता हूँ कोमल, पूरे देशवासियों को मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ, आप शुद्ध राजनीति जिस दिन कर देंगे, राजनीति को आप जिस दिन स्वच्छ कर देंगे, आपको देश में बाकी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ करने की नहीं, सब अपने आप हो जाएगा। क्योंकि राजनीति, राज करने की नीति, आज इसके बारे में बोला जा रहा है कि राजनीति सबसे गंदा काम है, सबसे मतलब भ्रष्ट काम है। क्यों? क्योंकि इन लोगों ने अपनी दुकानें चलाने के लिए उसको ऐसा बना दिया गया है, उसको ऐसे सांचे में ढाल दिया गया है, इसीलिए लोगों को ख़राब लगता है। असल में राजनीति तो राज करने की नीति, ये तो बहुत ही एक, ये तो एक धर्म का काम है, पुण्य का काम है। यानी हम देश के ऊपर किस तरीके से राजनीति, यानी ये राजनीति एक्चुअली धर्म है, मगर लोग क्या धर्म की राजनीति कर रहे हैं। जातियों को राजनीति में घुसा दिया, धर्म को राजनीति में घुसा दिया, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। मैं आपके माध्यम से पूरे देशवासियों से अपील करूंगा, निवेदन करूंगा कि आप फौजी जनता पार्टी का तुरंत हिस्सा बनिए और भारतवर्ष को शुद्ध करने में, इसकी राजनीति को शुद्ध करने में अपना योगदान दीजिए। यानी हमारे जो महान शहीद अपनी शहादतें दे करके, जो अंग्रेज़ों को भगा करके इस देश को आज़ाद करा के गए हैं, आज उन्हें कोई याद करने के लिए भी किसी की इच्छा नहीं है। तो मैं चाहता हूँ उनके सपनों का भारत हमें बनाना है, हमें शहीदों के सपनों का भारत बनाना है। उसके लिए मैं पूरे देशवासियों से निवेदन करूंगा, आप फौजी जनता पार्टी का हिस्सा बनिए, तन मन धन से इसके साथ लग जाइए और अपने तरीके से इस देश को आप चलाइए, अपने तरीके से आप अपने हितों की रक्षा कीजिए। आप खुद कानून बनाएंगे, अपने लिए कानून बनाएंगे। आज कानून उनके लिए बन रहे हैं जो चंद लोग वहाँ बैठे हैं, या जो उनको वहाँ पहुँचाने के लिए, यानी जो उद्योग घराने वोट दे के उनको पहुँचा तो जनता रही है, लेकिन पैसा क्योंकि उद्योग घराने का लग रहा है, बे बेशुमार पैसा लग रहा है, बहुत ही बुरा, बहुत ही दुखद है ये। ये धंधा बंद करना होगा कोमल। तो मैं जनता से अपील करूंगा, कृपया फौज जनता पार्टी का हिस्सा बनिए। सैनिकों ने इसको लीड किया, सैनिक इसको सैनिकों ने गठित किया है और सैनिक ने कभी भी देश को या देशवासियों को धोखा नहीं दिया है। सैनिक सरहद पर खड़ा है, वो परिवार को भूल के सिर्फ उसके सामने पचास मीटर पर दुश्मन की गोली है और इधर हमारी छाती है, लेकिन सैनिक कभी डरता नहीं है, मगर वो अपने पीछे दुश्मन को नहीं जाने देगा। वो अपनी वहाँ जान दे देगा या उसकी जान ले लेगा, लेकिन देशवासियों के तक दुश्मन को नहीं जाने देगा। तो अब इस देश की राजनीति को शुद्ध करना है, स्वच्छ करना है, ताकि भारतवर्ष एक सुंदर देश बन सके, सचमुच एक विश्व शक्ति बन सके। इसके लिए मैं धन्यवाद करता हूं कि आपने आज देश की इस चिंता को करते हुए, जाहिर करते हुए मुझे ये मौका दिया है। जय हिंद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।